तेलंगना में होने वाले नगरनेगम चुनावों को लेकर बीजेपी की टी आरेस और ओवैसी से ठंग गई है बीजेपी की दमदार मौझूदगी ने के चंदरशेखर राव और उनके सहयोगी ओवैसी की नीन उड़ा दी है माना जा रहा है कि बिहार विधन सभा चुनाव के बाद बीजेपी का सबसे बड़ा और कड़ा मुकाबला तेलंगना के नगरनेगम चुनावों में होने बाला है बीजेपी के यवासांसद और भारती जनता यवा मूर्चा के राष्ट्रे अध्यक्ष तेजस्वी सूरिया ने असदुद्दीन वैसी और उनके भाई अकबरुद्दीन वैसी रोहिंगा मुसल्मानों को पुराने हैदराबाद में संडरक्शन देने का मुद्दा उठाया और कहा कि AIMIM को दिया गया हर वोट भारत के खिलाफ है तेजस्वी सूरिया ने कहा कि ये हास स्यास्पद है कि अकबरुद्दीन और असदुद्दीन वैसी विकास की बात कर रही हैं उन्होंने पुराने हैदराबाद में विकास की अनुमती नहीं दी उन्होंने केवल रोह या मुसल्मानों के प्रवेश को अनुमती दी ओवैसी को दिया गया हर वोट भारत के खिलाफ और भारत से जोड़े हर फैसले के खिलाफ है सूरिया ने कहा कि वे केवल इसलाम, अलगावाद और कटरपंथ की भाशा बोलते हैं जिसे महम्मद अली जिन्ना बोला करते थे त उन्होंने तेलंगना के सीम के चंदरशेखर राओ पर निशाना साधते हुए कहा कि वो हैदराबाद को इस्तानबूल बनाना चाहते हैं उन्होंने के सी आर के लिए ये कहा कि तुर्की के राश्च्रपती लगातार भारत के खिलाफ बोलते हैं और के सी आर हैदराबाद को तुर्की की राजधानी इस्तानबुल जैसा बनाना चाहते हैं। उन्होंने हैदराबाद बाढ़ का मुद्दा उठाते हुए कहा कि हैदराबाद में बाढ़ आई थी। मोधी सरकार ने उस वक्त हैदराबाद को क्या आर्थिक मदद दी। वो अब इस चुनाव को सामपरदाइक रंग देने के कोशिश कर रहे हैं क्योंकि उस वक्त उन्होंने कोई मदद की ही नहीं थी। यहाँ ऐसा नहीं चलेगा। जनतार जानती है। झाल झाल झाल